नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों, मेरे दोस्तों, आप सब के लिए आज हम जो लाए हैं वो बायोलॉजी की प्रैक्टिस सेट लाए हैं। क्या लाए हैं? बायोलॉजी। बायोलॉजी एसएससी एग्ज़ाम के लिए, एसएससी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो बनते हैं एसएससी एग्ज़ाम में वो बायोलॉजी से बनते हैं। इसमें मैं आपके लिए एक सौ पैंतीस छत्तीस क्वेश्चन के करीब लाया हूँ, जिसे हम लोग बड़ी बढ़िया से, बड़ी ध्यान से हम लोग इसे करेंगे। अभी तक हमने जो आपको कराया है वो फिजिक्स करा दिया है। वो हमने क्या करा दिया है? फिजिक्स आपको करा दिया हूँ, फिजिक्स के कुछ क्वेश्चन करा दिया हूँ, कुछ क्वेश्चन केमिस्ट्री के करा दिया हूँ। ठीक है, अब मैं आपको बायोलॉजी कराने के बाद, बायोलॉजी कराने के बाद कंप्यूटर कराऊंगा। क्या कराऊंगा? कंप्यूटर। आप देखते हैं कि तीन चार प्रश्न कंप्यूटर के भी हो जाते हैं परीक्षाओं में, तो आप इसको भी बड़े ध्यान से करिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की प्रैक्टिस सेट। देखिए पिछले प्रैक्टिस सेट में कुछ हमारे प्यारे प्यारे बच्चे बहुत अच्छा जवाब दिए हैं, जैसे यहाँ पर मयंक मिश्रा हैं, नियति मिश्रा हैं, अभिषेक मणि विश्वकर्मा हैं, सुधा तिवारी हैं, श्वेता उपाध्याय हैं, अंकित हैं, अनुराग गोस्वामी हैं, राजश्री सिंह हैं। ये सब बच्चे बहुत अच्छा आंसर दिए हैं। आप सबको बहुत बहुत बधाई हो। बहुत बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ते रहिए। गर्मी की छुट्टी, ये जो गर्मी की छुट्टी समझिए या कोरोना की छुट्टी समझिए, इसका आप लोग बेहतरीन ढंग से फ़ायदा लेते रहिए। बहुत अच्छा लगा बच्चों, आप सबका कमेंट भी देखता हूँ, आप सब पढ़ते भी हो अच्छे से। Love you all. चलिए बच्चों आज का शुरू करता हूँ प्रैक्टिस सेट। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन संसार में सबसे अधिक तीव्रता से काटता है? तो आप सब जल्दी से बताइए अपना आंसर, सबसे अधिक तीव्रता से कौन काटता है? तो सबसे अधिक तीव्रता से मेरे भैया पनामा की दीमक काटती है। पनामा की दीमक बहुत तेजी से काटती है और ये बड़ी भयावह होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, रक्त लाल दिखाई देने का कारण होता है। रक्त लाल दिखाई देने का कारण क्या होता है, ये आप हमको बताइए। तो रक्त के, ब्लड के, खून के लाल दिखाई देने का कारण हीमोग्लोबिन होता है। क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। अच्छा, ये कैसे दिखाई देता है? तो हीमोग्लोबिन जो होता है वो ब्लू और येलो रंग के कलर को क्या कर लेता है? और एब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब अवशोषित कर लेता है। अवशोषित करने के बाद जब ये ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो ये लाल लाल दिखाई देना चालू हो जाता है, रेड रेड दिखाई देना चालू हो जाता है। ठीक है, next question, question number three, क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा गया है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है। जल्दी से बताइए विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है। मैं इस पर और भी सारी चीजें आपको बताऊंगा। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों? विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। अच्छा, विटामिन सी जो है ये एक जल में घुलनशील विटामिन है, जल में घुलनशील, जल में घुलनशील। और जल में दो विटामिन घुलनशील होते हैं, कौन कौन? विटामिन बी और विटामिन सी, ये जल में घुलनशील होते हैं। बाकी जैसे ए हो गया, डी हो गया, के हो गया, ये सब जो होते हैं ये वसा में घुलनशील होते हैं, वसा में घुलनशील होते हैं, ये वसा में घुलनशील होते हैं। तो ये बात आप याद रखिएगा, कभी-कभी प्रश्न इससे भी बनता है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन है और वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं, ठीक है। तो विटामिन सी जो है उसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, ये जल में घुलनशील है। अब दूसरी बात, अगर विटामिन सी की कमी हो जाए, अगर विटामिन सी की कमी हो जाए तो क्या होगा? अगर विटामिन सी की कमी हो जाए तो आपके मसूड़े सूख जाएंगे, स्कर्वी रोग एक हो जाता है, स्कर्वी रोग हो सकता है, मसूड़े, मसूड़े फूल जाते हैं, मसूड़े फूल जाते हैं, ठीक है, मसूड़े फूल जाते हैं, ये सभी समस्याएं आना चालू हो जाती हैं। अब बात आती है कि अच्छा ठीक है, मान लीजिए कि ये सब हो तो जाते हैं, इसके लिए आप बताइए विटामिन सी ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे हम, जिसमें से हमको विटामिन सी मिल जाए। तो विटामिन सी आपको खट्टे फलों में से मिलता है। खट्टा फल जैसे मान लीजिए हमने नींबू ले लिया, संतरा ले लिया ना, नारंगी इसी को कहते हैं, टमाटर हो गया, टमाटर हो गया, या अंकुरित कोई भी अनाज ले लीजिए, अंकुरित, जैसे अंकुरित अनाज लिख देता हूँ, बाकी आप जान जाएंगे, चना मटर गेहूं ये सब, और मिर्च, इन सब में से आपको विटामिन सी मिल जाता है, ठीक है। तो ये तीन चार प्रकार के प्रश्न आप सीख गए। अगला प्रश्न लेके चलता हूं आपको प्रश्न संख्या चार पर। मशरूम किसके उदाहरण है? प्रश्न चार है, मशरूम किसके उदाहरण है? वायरस के, लाइकेन के, फंजाई के या बैक्टीरिया के? जल्दी से बताइए मेरे भाइयों, मशरूम किसके उदाहरण हैं? तो आप बताएंगे मशरूम कवक के उदाहरण हैं, फंजाई के उदाहरण हैं। समझ में आ रहा है, ये फंजाई के उदाहरण हैं। इसे खाने में प्रयोग किया जाता है। यह एक कोश की जंतु है भैया, यह एक कोश की जंतु है। यह यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं। क्या हैं? यूकैरियोटिक कोशिकाएं, यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं। ये यूकैरियोटिक कोशिकाएं, कोशिकाएं हैं, ये यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, ठीक है। ये यू <clears throat> अब इसमें दोनों प्रकार की चीजें होती हैं भैया, ये खाने योग्य भी होता है और इसमें जहरीले भी होते हैं। जैसे कुनुरू आप सब खाए होंगे तो देखिए कुछ कुछ कुनुरू ऐसे होते हैं जो मीठे होते हैं, बढ़िया खाने लायक होते हैं, और कुछ कुनुरू ऐसे होते हैं जो बड़े मतलब कड़े कड़वा आते हैं, बेकार आते हैं, कसैला आते हैं। तो ऐसे इसमें भी होता है। जो मशरूम है ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक खाने लायक होता है और एक बहुत जहरीले होते हैं, उसे नहीं खाना चाहिए, वो मार्केट में जल्दी मिलता भी नहीं है, ठीक है। पांचवा लिखा गया है, ईसीजी का प्रयोग किस रोग के निर्णय में किया जाता है? ईसीजी का प्रयोग किस रोग के निर्णय में किया जाता है? जल्दी से आप लोग बताइए। इसी ईसीजी का नाम ईकेजी भी होता है। इसी ईसीजी को हम ईकेजी भी कहते हैं, बताइए। तो ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ इसका पूरा नाम है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। ये हृदय की कमजोरी का पता लगाने के लिए किया जाता है, हृदय की कमजोरी जानने के लिए किया जाता है, ठीक है, ये जांच की जाती है। छठा question number six, question number six क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा रोग दूषित जल के सेवन से होता है? अब आप बताइए कौन सा रोग ऐसा है जो दूषित जल के सेवन से होता है? जल्दी जल्दी अपना आंसर बताइए मेरे भैया। तो ये जल्दी जल्दी से आप सब बता देंगे तो मैं आगे बताना शुरू कर दूंगा। तो ये जो होता है ये होता है हैजा। ये क्या होता है? हैजा। हैजा दूषित जल के सेवन से होता है, ठीक है। टाइफाइड भी दूषित जल के सेवन से हो सकता है, ठीक है। तो ये हैजा इसमें आपका सही है। हैजा जो होता है वो दूषित जल के सेवन से होता है, ये बात आप जान लीजिए। और यह जो है ये vibrio cholerae, vibrio cholerae, vibrio, vibrio cholerae, vibrio, ये जो बैक्टीरिया वैक्टीरिया का नाम बताता हूं इसे आप सब एकदम अच्छे से समझ लिया करिए, बल्कि लिख लिया करिए। विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु होता है। ये क्या होता है? जीवाणु होता है जिसके कारण ये होता है। क्या होता है? हैजा होता है। अब ये फैलता कैसे है? तो मक्खियों द्वारा। किसके द्वारा? मक्खियों द्वारा, मक्खियों के द्वारा ये फैलता है। और इस बीमारी में, रोग में क्या होता है भैया ना, डिहाइड्रेशन हो जाता है। मतलब डिहाइड्रेट बोले तो जल की कमी हो जाती है, जल की कमी हो जाती है, जल की कमी हो जाती है, ठीक। और एकदम लेटा करके पानी चढ़ाना शुरू कर देते हैं। रक्त इसमें जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो धीरे धीरे हो जाता है, मतलब वो उसके जो संचार होता है वो धीमा पड़ जाता है। और इस रोग के लिए आपको भैया पहली बात तो उबाल कर पानी पीजिए खूब, ठीक। उसके बाद टीका आप लगवाइए हैजे का, हैजे का टीका लगवाएंगे तो आप सही हो जाएंगे। तो हमने क्या क्या सीखा कि अगर दूषित जल पी रहे हैं तो आपको क्या हो जाएगा, हैजा हो जाएगा। और हैजा किस जीवाणु से फैलता है, फैलता है तो आप कहेंगे विब्रियो कॉलेरी नाम के जीवाणु से फैलता है। विब्रियो कॉलेरी नाम का अगर जीवाणु हो गया तो ये संक्रमित कैसे करेगा, फैलाएगा कैसे, तो मक्खियों द्वारा फैलाएगा। अच्छा, इस रोग में हो क्या जाता है तो आप कहेंगे सर जल की कमी हो जाती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है। और इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए, तो पहले तो भैया उबाल के पानी पियो ताकि उसमें आपको शुद्ध जल की कुछ मात्रा मिले। दूसरी बात आपको जो है वो हैजे का आपको टीका लगवा लेना पड़ेगा। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए मेरे भैया अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
Question number seven, question number seven क्या है? रक्त में निम्न की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है। ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी जो होती है वो किसकी कमी से होती है? जल्दी से आप लोग मुझे बताना शुरू कर दीजिए, जल्दी करिए जल्दी। देखिए जब भैया नाइट्रेट की कमी हो जाती है, जब जल में नाइट्रेट की कमी हो जाती है तब वो जो होता है वो बच्चा <clears throat> blue baby syndrome से प्रभावित हो जाता है। जल में नाइट्रेट की मात्रा अगर 90 ppm, 90 ppm से कम हुआ, से अधिक अगर हुआ तो ये प्रभावित होना चालू हो जाएंगे। जल में नाइट्रेट की मात्रा जो होती है वो 90 ppm होती है। इससे अधिक, इससे बच्चे क्या, बच्चे के क्या होता है, होठ और शरीर का रंग नीला पड़ने लग जाता है। अगर ब्लू बेबी सिंड्रोम हुआ, ब्लू बेबी कह रहा है मतलब नीला होगा, ब्लू बेबी इसका लिप्स, इसके लिप्स और बॉडी कृष्ण भगवान की तरह नीला नीला होने लग जाता है। और यह नाइट्रेट हीमोग्लोबिन से क्रिया करके ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता को कम कर देता है। समझ रहे हैं, यह नाइट्रेट जो होता है वो हीमोग्लोबिन से क्रिया कर लेता है और ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता को क्या कर देता है, कम कर देता है। और इससे क्या होता है कि जो श्वसन हो, क्रिया होती है वो सुचारू रूप से हो ही नहीं पाती, मतलब सांस वांस सही से ले ही नहीं पाते। इसलिए ये आदमी धीरे धीरे बच्चे क्या होता है, इसे ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है और मर जाते हैं। ठीक, तो ये अब आप लोगों ने क्या सीखा कि अगर रक्त में किसकी अधिकता हो जाए, किसकी अधिकता हो जाए तो ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम किसकी अधिकता से होता है भैया? नाइट्रेट की अधिकता से होता है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा मेरुरज्जु का एक महत्वपूर्ण कार्य है? निम्नलिखित में से कौन सा मेरुरज्जु का एक महत्वपूर्ण कार्य है? आप सब इसमें देखिए, जल्दी से अपना आंसर बताइए। द्रव्य स्थानांतरण, श्वसन नियंत्रण, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण या रक्त का पंपन, क्या काम है? जल्दी बताइए मेरे भैया। तो इसका जो काम है वो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण करना है। क्या है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण करिए, नियंत्रण करना। अब देखिए ये जो होता है, जो मॉडुला ऑब्लांगेटा का पिछला भाग होता है वही मेरुरज्जु बनता है। मॉडुला ऑब्लांगेटा का जो पिछला भाग होता है वही मेरुरज्जु बनता है। और मेरुरज्जु का जो अंतिम सिरा होता है, ये मेरुरज्जु का जो अंतिम सिरा होता है, मेरुरज्जु का जो अंतिम सिरा होता है ये पतले पतले सूत्र के रूप में होते हैं। ये पतले पतले सूत्र के रूप में क्या होते हैं, हुआ करते हैं। और इसके चारों ओर ड्यूरामेटर या आप कह सकते हैं अकनाइड या पाइमीटर, ये सब बना होता है। अब ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो ये होता है प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय करता है, और दूसरा ये जो होता है वो ये होता है कि ये मस्तिष्क में आने वाले जो उद्दीपनों उद्दीपन होते हैं उनका संवहन करते हैं। तो दो प्रकार के ये काम करते हैं। कौन? हमारे मेरुरज्जु। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है दालें किसका अच्छा स्रोत है? तो सब लोग जानते हैं जो दाल है वो किसका अच्छा स्रोत है। जल्दी से आप सब हमको कमेंट करके बताइए कि आप सबको पता है कि नहीं पता है। दाल जो है वो किसका सबसे अच्छा स्रोत है, जल्दी से बताइए, जल्दी जल्दी। तो दाल जो है वो अपना प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है, ठीक है, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। और जो दाल, सॉरी क्या कहा कि दाल जो है वो प्रोटीन का अच्छा, इसमें मिलता क्या क्या है? इसमें प्रोलीन और वेलिन नाम के प्रोटीन मिलते हैं। प्रो कौन? प्रोलीन, प्रोलीन और वेलिन, प्रोलीन और वेलिन नाम के यही प्रोटीन मिलते हैं। किसमें? दाल में। दाल में जो, दाल में अच्छा स्रोत किसका है? प्रोटीन का। कौन कौन प्रोटीन पाए जाते हैं? प्रोलीन और वेलिन। ये आप लोग याद रखिएगा, प्रोटीन और वे-, वेलिन दो दांत, दो इसमें प्रोटीन पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस, शहद का प्रमुख घटक है। शहद का मुख्य घटक क्या है? जल्दी से बताइए, शहद का मुख्य घटक क्या है? जल्दी जल्दी बताओ मेरे भैया। शहद, शहद, शहद का मुख्य घटक क्या है? जल्दी से अगर आप बताएंगे तो मैं और भी क्वेश्चन इस पर बताऊंगा आपको। तो शहद का जो प्रमुख घटक होता है वो होता है फ्रक्टोज। वो क्या होता है? फ्रक्टोज होता है। शहद का प्रमुख घटक जो है वो होता है फ्रक्टोज आपका। शहद का प्रमुख घटक क्या होता है भैया? फ्रक्टोज होता है। अब देखिए क्या होता है, लैक्टोज होता है एक ना, लैक्टोज को हम लोग नेचुरल शुगर कहते हैं, प्राकृतिक शर्करा कहते हैं लैक्टोज को। मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा देखो यार, बहुत अच्छा मैं इस पे लिख तो नहीं पा रहा हूँ स्क्रीन पे, लेकिन जो भी लिख पा रहा हूँ उसे थोड़ा आपको बता दे रहा हूँ। लैक्टोज को हम लोग प्राकृतिक शर्करा कहते हैं, प्राकृतिक शर्करा, शर्करा मतलब चीनी ना। लैक्टोज को हम लोग प्राकृतिक शर्करा कहते हैं। यह एक कार्बोहाइड्रेट है जो दूध में पाया जाता है। ये एक कार्बोहाइड्रेट है, कहाँ पाया जाता है? दूध में पाया जाता है। और गेहूं की रोटी में ग्लू, ग्लूटीन प्रोटीन होता है, है ना। गेहूं की रोटी में कौन सा प्रोटीन होता है? ग्लूटीन प्रोटीन होता है। गेहूं की रोटी में ग्लूटीन, ग्लूटीन ये किस में होता है? गेहूं की रोटी में, गेहूं की रोटी में ना, गेहूं की रोटी में यह ग्लूटीन पाया जाता है। और दूध में प्रोटीन पचाने वाला एंजाइम को रेनिन कहते हैं। रेनिन, दूध में प्रोटीन को पचाने वाले एंजाइम को क्या कहते हैं? रेनिन कहते हैं, ठीक है। और ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है, ये जान लीजिएगा कि जो ऊतक होते हैं उनका निर्माण जो होता है वो किससे होता है? तो प्रोटीन से होता है। आई बात समझ में? देखिए कई क्वेश्चन आपको कराया इसमें, कई क्वेश्चन बताया। अगला चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है? विटामिन शब्द का जनक कौन है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आप सब बताइए, विटामिन शब्द का जनक कौन है? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग गलत है। रॉबर्ट कोच, एम डेविस या काश्मीर फंक, कौन है? जल्दी से आप सब बता दीजिए हमको, जल्दी से आप सब हमको बता दीजिए। तो भैया का आप लोग जल्दी से मुझे बताएंगे तो इसका जो नाम होगा वो हो गया काश्मीर फंक, काश्मीर फंक। अरे यार ब्लैक आ गया। इसके कौन होंगे? काश्मीर फंक हैं। अब इन्होंने काश्मीर फंक जो हैं वो विटामिन, विटामिन शब्द के जनक कहे जाते हैं, काश्मीर फंक। और ये जो विटामिन है ये कार्बनिक यौगिक होते हैं, शरीर की वृद्धि एवं अन्य अपचयी क्रियाओं के लिए आवश्यक होते हैं। दो प्रकार के होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं और वसा में घुलनशील होते हैं। जल में घुलनशील अगर आपसे पूछेगा तो आप बी सी बताएंगे, वसा में घुलनशील बोले तो ए डी ई के ये सब जो हैं ये वसा में घुलनशील हैं। ठीक, तो इसका विकल्प क्या सही हुआ? डी वाला। अगला भैया जी क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? माइटोटिक सेल डिवीजन के किस चरण में क्रोमाजोम्स, क्रोमाजोम्स नहीं क्रोमोसोम्स एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं? जल्दी से बताइए, क्वेश्चन नंबर बारह जल्दी से बताइए, बताइए। क्रोमोसोम्स मतलब जान रहे हैं ना, गुणसूत्र, गुणसूत्र चल क्यों नहीं रहा, गुणसूत्र, ठीक, तो बताइए जल्दी से। तो इसका सही होगा question number two, anaphase. Anaphase में दोनों जा करके क्या हो जाते हैं? टूट जाते हैं, अलग अलग होते हैं, समझ रहे हैं। इसमें दो प्रकार के विभाजन हो सकते हैं, समसूत्री अर्धसूत्री विभाजन दोनों हो सकते हैं। ठीक है, आगे चलें क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है जल्दी से बताइए मुझे। एशिया का प्रथम मानव डीएनए बैंक कहां पर स्थापित किया गया? पूरे एशिया का प्रथम मानव डीएनए बैंक कहां पर स्थापित किया गया? जल्दी से आप लोग मुझे बताइए। एशिया का प्रथम मानव डीएनए बैंक कहां पर स्थापित किया गया? तो ये है अपने लखनऊ में, ये अपने लखनऊ में है। ठीक है, एशिया का प्रथम स्थान है जो जहां पर डीएनए रखा गया तो वो हमारा लखनऊ है। और यह विश्व में दूसरे नंबर पर है डीएनए, दूसरे नंबर पर है कौन? अपना लखनऊ। ठीक है, चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है? विज्ञान की कौन सी शाखा ट्यूमर के बारे में बताती है? ट्यूमर मतलब गांठ, ट्यूमर के बारे में कौन सी बताती है? जल्दी से बता दीजिए। ऑन्कोलॉजी क्या होती है? ऑन्कोलॉजी ये ट्यूमर या कैंसर भी कह सकते हैं आप। ऑन्कोलॉजी जो ट्यूमर या कैंसर संबंधी जो भी रोग होते हैं उनके उपचार के लिए ये विज्ञान बनाया गया है, ठीक है। चलिए अब अगर इसमें कहो ऑस्टियोलॉजी, अगर ऑस्टियोलॉजी पूछा जाए तो आप ये किसके लिए बताएंगे? तो ये हड्डियों, हड्डी, हड्डी, हड्डियों के अध्ययन के अध्ययन के लिए हम लोग जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं कौन? ऑस्टियोलॉजी। और एनाटॉमी क्या है? ये एनाटॉमी क्या है? को पूरे शरीर के बारे में, पूरी मानव संरचना के बारे में अध्ययन करने के लिए हम लोग मानव संरचना, मानव संरचना, पूरी मानव संरचना का अध्ययन करना हो तो हम लोग एनाटॉमी के अंतर्गत पढ़ते हैं। एस्टी, एस्ट्रोलॉजी के अंतर्गत हम लोग हड्डी के पढ़ते हैं। यूरोलॉजी के अंतर्गत पेशाब संबंधित बीमारी अगर हो जाती है, पेशाब, पेशाब संबंधित जो बीमारी होती है वो यूरोलॉजी के अंतर्गत हम लोग कहते हैं, ठीक। अब पेशाब अगर जैसे शब्द आया यूरो आया तो आप यहाँ समझ जाइएगा कि यूरिया सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाएगा? पेशाब में पाया जाएगा। यूरिक एसिड कहाँ होगा? पेशाब में पाया जाएगा। तो ये सब बात आप यूरो से समझ जाया करिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक पौधे की पत्ती में किस प्रकार की कोशिकाएं, कोशिकाओं में क्लोरोफिल रहता है? एक पौधे की पत्ती में किस प्रकार की कोशिकाओं में क्लोरोफिल रहता है? जल्दी से आप लोग बताइए मुझे, बोलो। तो ये होता है पेरेन्काइमा। क्या होता है? पेरेन्काइमा। पेरेन्काइमा कोशिकाओं में ये रहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है भैया, देख लीजिए जरा। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? अभी आपको कुछ देर पहले ही बताया था विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो आप बताएंगे कि एस्कॉर्बिक एसिड। क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है, ठीक है। आप सबको बताया था कि इससे जो मसूड़ों वसूड़े फूल जाते हैं, रक्त मतलब खून निकलने लग जाता है, दांत बिना समय के ही टूट जाते हैं, बुढ़ऊ हो जाते हैं आप, बच्चों के चेहरे वेहरे खराब होने लग जाते हैं, ऐसे चीज़ें होती हैं। और मान लीजिए जो पेशाब करते हैं आप तो उसमें रक्त निकलने लग जाता है, एल्यूमिन का अंश निकलने लग जाता है। ये सभी जो हैं ये विटामिन सी के कारण हैं, ये विटामिन सी की कमी के कारण हो जाया करते हैं। आप लोगों को बताया था जैसे टमाटर खाइए, नींबू खाइए, अंकुरित कोई भी चीज़ खाइए, हरी सब्जी खाइए, फल वल खाइए, ये सब खाएंगे तो आपका ये सही रहेगा। प्रतिदिन भोजन में समझ लीजिए 50 से 60 ग्राम विटामिन सी आपको लेना ही चाहिए। 50 से 60 ग्राम आपको विटामिन सी लेना चाहिए। अगर 50 से 60 ग्राम विटामिन सी नहीं ले पा रहे हैं तो समझ लीजिए कुछ न कुछ आपको प्रॉब्लम होनी ही होनी है, ठीक। चलिए अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह, ऑर्थोपेडिस्ट जिस प्रकार हड्डियों से संबंधित है उसी प्रकार केरोपेडिस्ट किससे संबंधित है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आर्थोपेडिस्ट जिस प्रकार हड्डियों से संबंधित होते हैं उसी प्रकार केरोपेडिस्ट किससे संबंधित होते हैं, जल्दी से बताइए। तो केरोपेडिस्ट जो होते हैं वो आपके पाँव से संबंधित होते हैं। वो किससे संबंधित होते हैं? पाँव से संबंधित होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, देखिए एक क्वेश्चन के साथ कई क्वेश्चन पढ़ना अपना मकसद है। आप एक एक क्वेश्चन ही न रटिएगा, या जब आप वीडियो देख रहे हैं तो आप इसे खूब ध्यान से देखा करिए और इसे रिवाइज भी जरूर कर लिया करिए, ठीक है। घास जैसे सभी प्रकार के पौधे जिनमें माड़ीदार खाद्य बीजें होती हैं कहलाते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए भैया, कौन होते हैं? तो ये होते हैं अनाज। ये क्या होते हैं? अनाज। जैसे मान लीजिए इसमें आ गया गेहूं आ गया, चावल आ गया, मक्का आ गया, ज्वार हो गया, ये सभी चीज़ें इसमें आती हैं। और आप लोग जानते हैं कि हरित क्रांति के जनक कौन है? एम एस स्वामीनाथन। कौन है? M S Swaminathan. इन्हीं के कारण ये सब चीज़ें शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्न में से, निम्न में कौन सी प्रक्रिया एक जीव में ऊर्जा उत्पन्न करती है? कौन सी क्रिया एक जीव में ऊर्जा उत्पन्न करती है? जल्दी से बताइए भैया। तो ये है श्वसन, ये है श्वसन। श्वसन जो होती है ये ऊर्जा उत्पन्न करती है। तो अगर हम लोग कहें ग्लूकोज ले लिया जाए तो, तो ग्लूकोज हमारे लिए बहुत अच्छा काम करता है। और श्वसन जो होते हैं सजीवों में जो श्वसन होता है वो दो प्रकार के श्वसन होंगे, एक वायवीय श्वसन होता है और एक अवायवीय श्वसन होता है। एक वायवीय श्वसन होता है और एक अवायवीय श्वसन होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस क्या है? निम्न में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है? बीस नंबर में पूछ रहा है कौन सा कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। तो आप लोग जानते हैं आलू कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है, दूध भैया कंप्लीट फूड है, इसमें तो रहेगा ही रहेगा, अनाज छिलकों में कार्बोहाइड्रेट होता है ये भी रहेगा, मुर्गा नहीं है, मुर्गा नहीं है, तो मुर्गा कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। मुर्गा अगर आप खाएंगे तो कार्बोहाइड्रेट इसमें नहीं मिलेगा। आगे चलें क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस में देखिए क्या कह रहे हैं, मलेरिया की दवा कुनैन किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? तो ये जो मलेरिया की दवा कुनैन होती है ये बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, आप लोग इसे जानते होंगे, जल्दी बताइए। तो जो मलेरिया की दवा कुनैन होती है वो सिनकोना, सिनकोना से प्राप्त की जाती है, सिनकोना की छाल से। अब याद रखिएगा ये छाल जैसे नीम की छाल होती है ना, ऐसे इसके छाल से प्राप्त किया जाता है। और ये होता कहाँ है, ये सिनकोना मिलेगा कहाँ पे आपको? तो आपको ये सिनकोना मिल जाएगा दक्षिण अमेरिका में।
दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में ये चीज़ पाया जाता है, सिनकोना का पौधा पाया जाता है, उसी की छाल से हम लोग कुनैन निकालते हैं। क्या निकालते हैं? कुनैन तैयार करते हैं, जो मलेरिया के लिए बहुत ही बेहतरीन दवाई होती है। ठीक है, अगला प्रश्न question number twenty two, question number twenty two क्या है? हैजा रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हैजा से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, जब जल्दी से बता दीजिए। हैजा से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होगा? अब बताइए भैया, अगर हैजा आपको हो गया है तो इससे कौन सा रंग प्रभा, कौन सा अंग प्रभावित होगा? तो आप कहेंगे सर आंत प्रभावित होगी। क्या प्रभावित होगा? आंत प्रभावित होगा। ठीक है, question number twenty three, question number twenty three, question number twenty three क्या है? निम्न में से कौन सा तना है? निम्न में से कौन सा तना है? जल्दी से बताइए, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। निम्न में से कौन सा तना है, जल्दी बताइए। तो इसमें अदरक जो है वो आपका तना है। अदरक क्या है? तना है। यह पौधे का वो भाग होते हैं, तना जो ये वो भाग होते हैं जो प्रकाश की ओर वृद्धि करते हैं। अदरक में क्या होता है, ये प्रकाश, जो भी प्रकाश की ओर वृद्धि करेगा वो तना कहलाएगा। ठीक, और ये प्रांकुर से विकसित होते हैं, पौधे का प्रारोह तंत्र बनाते हैं। ठीक है, जैसे आलू हो गया, बंडा हो गया, केसर हो गया, प्याज हो गया, हल्दी हो गया, अदरक हो गया, ये सब जो होते हैं आपके तना हैं, ये सभी तना के भाग हैं। अगर जड़ हम लोग देखें, जड़ जो देखें तो जड़ क्या होता है, वो अवरोही भाग होता है। अवरोही मतलब वो प्रकाश की तरफ नहीं बल्कि वो अंधकार की तरफ, अर्थात वो जमीन के नीचे अंधकार की तरफ विकसित होते हैं। ठीक, और ये मूलांकुर से विकसित होते हैं। ठीक हो गया। चलिए अगला प्रश्न देखिए, चौबीस नंबर, मनु स्वस्थ मनुष्य का तापक्रम कितना होता है? ये क्वेश्चन एकदम सरल है, ये सब लोग जानते हैं, बताने की कोई खास आवश्यकता नहीं है। तो इसमें होगा सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, 98.4 फ़ारेनहाइट भी होता है। अगला 25 नंबर क्वेश्चन देखिए, 25 नंबर क्वेश्चन देखिए, 25 नंबर जो क्वेश्चन है उसमें लिखा है निम्नलिखित में से कौन स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी होता है? तो आप जानते हैं स्कर्वी रोग जो होता है वो विटामिन सी की कमी से होता है। 25 नंबर है ना, वो किसके कमी से होता है? विटा, विटामिन सी की कमी से होता है। अगर ये विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो रहा है, विट सी, विटामिन सी की कमी से हो रहा है, तो आप जानते हो विटामिन सी के लिए हमने क्या बताया, खट्टा फल खा लीजिए या अंकुरित अनाज खा लीजिए या हरे पत्तेदार सब्जियां खाइए, ये सब खाइए आप।
तो अगर आम खाएंगे नहीं, आम कच्चा आम खाएंगे कुछ फायदा होगा जो खट्टा खट्टा होता है, पपीता नहीं, बेर कोई फायदा नहीं करेगा, लेकिन आंवला जो होता है वो विटामिन सी का अच्छा स्रोत होता है, इसलिए आंवला सबसे अच्छा स्रोत आंवला होता है विटामिन सी के लिए। तो विटामिन सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। विटामिन सी का नाम आपको बताया था, तो आप लोग हमको नाम बताइए जरा, क्या नाम होता है, याद है कि नहीं? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक, याद रखा करिए भैया। क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 क्या है जरा देखिए, लिखा है मलेरिया से प्रभावित अंग कौन सा होता है? मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है, जल्दी से आप बताइए, मलेरिया से कौन सा रंग अंग प्रभावित होता है? तो मलेरिया से जो है आपका तिल्ली तथा आरबीसी, मतलब मैं इसे इंग्लिश में बता दूं थोड़ा, यही आप लोग जानते होंगे, स्प्लीन और रक्त, लाल रक्त कणिका मतलब आरबीसी। तो मलेरिया से यही दोनों प्रभावित होती है। जो मलेरिया की किट आती है, ऐसे एक किट आती है और इसी पे आप मलेरिया ब्लड डाला जाता है, तो ये चेक कर, चेक करता है पॉजिटिव है कि निगेटिव, तो मलेरिया के एंटीजन, ठीक है। चलिए, तो ये किसको प्रभावित करता है भैया? ये मले-, अच्छा, एक और इसमें मैं कुछ और जानकारी आपको देता चलूँ। जो मलेरिया होता है, मलेरिया, मलेरिया लोग जो होता है वो एक प्लाज्मोडियम नामक, प्लाज्मोडियम, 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 ये एक प्लाज्मोडियम नामक पैरासाइट होता है, मतलब, अ, क्या कहते हैं पैरासाइट को, परजीवी प्रोटोजोआ, परजीवी, ये क्या होता है पैरासाइट मतलब परजीवी प्रोटोजोआ होते हैं। ये परजीवी प्रोटोजोआ जो होता है, इसी के कारण परजीवी प्रोटोजोआ, इसी के कारण, इसी पर, इसी परजीवी जो प्रो-, प्रोटोजोआ है, इसी के कारण ये हमारा मलेरिया होता है। और मलेरिया किससे होता है, किसके, तो आप कहेंगे मच्छर के काटने से। अब मच्छर में कौन सा मच्छर, तो आप कहेंगे मादा एनाफिलीज मच्छर, मादा एनाफिलीज मच्छर, ठीक है। इन्हीं के काटने से ब्लड में हमारे शरीर में चले जाते हैं और फिर उसके साथ हम लोग बीमार हो जाते हैं, मलेरिया हमको हो जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, इंसुलिन के अतिस्रवण से कौन सा रोग होता है? इंसुलिन के अतिस्रवण से कौन सा रोग होता है, बताइए मुझे। इंसुलिन के अतिस्रवण से कौन सा रोग, रोग होता है, जल्दी जल्दी बताइए। <clears throat> बोलिए बोलिए बोलिए, जल्दी बताइए भैया। इंसुलिन के अतिस्रवण से कौन सा रोग होता है? तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है? हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है, हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। लेकिन अगर कम हुआ तो आपको मधुमेह हो जाएगा। अगर इंसुलिन कम स्राव हुआ, कम स्राव हुआ अगर इंसुलिन तो मधुमेह हो जाएगा, ज़्यादा स्राव हुआ तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा। दोनों बातें आप याद रखिएगा। इंसुलिन की मात्रा एक निश्चित खुराक से अधिक होने पर आपको ग्लाइसीमिया रोग हो जाएगा, कम हुआ मधुमेह हो जाएगा, दोनों रोग आपको हो सकते हैं, ठीक।
अगला लिखा गया है वायुकोश उपस्थित होते हैं। वायुकोश उपस्थित होते हैं कहाँ? जलोद्भिद में, मरुद्भिद में, समोद्भिद में या अधिपादप में? जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर 28 किसमें होते हैं? वायुकोश किसमें उपलब्ध होते हैं? तो वायुकोश भैया जलोद्भिद में उत्पन्न होते हैं, जैसे जलकुंभी वगैरह हो गई, तो इसमें क्या होते हैं? वायुकोश होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29, मानव प्लीहा को नियंत्रित करता है। मानव प्लीहा को कौन नियंत्रित करता है? जल्दी से आप हमको बता दीजिए मानव प्लीहा को कौन नियंत्रित करता है? तो आप हमको उत्तर देंगे रक्त आयतन। कौन करता है? रक्त आयतन। ये पेट के ऊपरी हिस्से में स्थित लसिका प्रणाली का सबसे बड़ा आर्गन है। मानव प्लीहा जो है वो पेट के ऊपरी हिस्से में स्थित लसिका प्रणाली का सबसे बड़ा आर्गन है। इसमें रक्त का शुद्धिकरण भी होता है और भैया भंडारण भी होता है। मतलब इसमें रक्त आपका शुद्ध भी हो जाता है और इसमें रक्त आपका इकट्ठा भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? यदि माता पिता में रक्त समूह ए ए हो तो बच्चों में संभावित रक्त समूह क्या होगा? बोलिए जल्दी से बताइए आप लोग। अगर माता पिता में रक्त समूह ए ए हो तो बच्चों में संभावित रक्त समूह क्या होगा? बोलिए जल्दी से भैया। भैया संभावित रक्त समूह जो होगा, अगर ए ए है तो एक तो ए हो सकता है और ए ए एक ओ हो सकता है, मतलब ए और ओ दोनों संभावित रक्त समूह हो सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस, जल में घुलनशील विटामिन है। जल में कौन सा घुलनशील विटामिन है? अभी आपको मैंने बताया था कि जल में घुलनशील विटामिन केवल दो हैं, बी सी। तो अब इसमें देखिए आपका ऑप्शन सही हो जाएगा इकतीस का बी। अगर आपसे कभी अगर आपसे पूछ लेता वसा में घुलनशील, तो वसा में डी भी है, वसा में के भी है, वसा में ई भी है, वसा में ए भी है। ठीक, तो ए डी ए के अगर आपसे कभी कहेगा तो ये वसा में घुलनशील हैं, बी और सी कहेगा तो जल में घुलनशील हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन थर्टी टू, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कह रहा है क्लोरोफिल जलाया जाए तो कौन सा तत्व शेष बचेगा? अगर क्लोरोफिल जलाया जाए तो कौन सा तत्व शेष बचेगा? आप मुझे बताइए जल्दी से। क्लोरोफिल मतलब पर्णहरिम, पर्णहरिम अगर जलाया जाए तो कौन सा तत्व शेष बचेगा? तो आप कहेंगे मैग्नीशियम, एमजी। अब देखिए अगर पर्णहरिम जो है उसको अगर जला दिया जाए तो जो उसकी राख होती है, उसका जो राख होती है उसमें क्या बचेगा? मैग्नीशियम बचता है। और ये पौधे में प्रोटीन संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण, वसा संश्लेषण क्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। समझ रहे हैं ना? इसकी कमी अगर पड़ गई तो पौधे के पत्ते उत्ते जो होते हैं या पौधा जो होता है वो पीले पड़ने लग जाते हैं। ठीक है, अब अच्छा हाँ, एक और बात आपसे प्रश्न पूछ सकता है, अगर पत्ते के पीले पड़ने लगे या इसमें पत्ता कम होने, पेड़ पीला होने लगा तो इसको क्या कहते हैं? तो हरिमहीनता एक रोग होता है, क्लोरोसिस, हरिमहीनता, हरिमहीनता, तो इसको हरिमहीनता कहते हैं, ठीक है। तो हरिमहीनता जो होता है वो इसके पौधों के लिए पर्णहरिम जब, पर्णहरिम जब कम हो, मतलब जब ये मैग्नीशियम कम होने लगता है, पर्णहरिम कम होने लगता है, तो ये ऐसे पीले पड़ने चालू हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सीकम पाचन के काम आता है। सीकम पाचन के काम आता है। सीकम किसके पाचन के काम आता है बताइए? सीकम किसके पाचन के काम आता है? तो भैया वो सेलुलोज के पाचन में काम आता है। सीकम जो है वो सेलुलोज के पाचन में काम आता है और ये पाचन वाले ये बैक्टीरिया होते हैं, इसी में पाए जाते हैं, जिससे हमारे भोजन को क्या करता है, पकाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, एक अनिषेचित मानव अंडे में सामान्यतः होता है एक एक्स क्रोमोसोम, क्रोमोसोम लिखा गया, क्रोमोसोम है ये सब, ठीक, क्रोमोसोम, इसे आप सब ध्यान देना। एक एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है, एक वाई क्रोमोसोम पाया जाता है, एक एक्स और एक वाई क्रोमोसोम पाया जाता है, या दो एक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं। बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? बोलिए बोलिए बोलिए। इसमें ऑप्शन सही होगा ए, इसमें एक एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है। जानते हैं इसमें जो पूरा जो मानव के निषेचित अंडे में एक एक्स क्रोमोसोम पाया जाएगा, ये आपका सही ऑप्शन हो गया। मानव में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, ये आप सब जानते हैं, तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, जिसमें से बाईस जोड़ी गुणसूत्र ऐसे होते हैं जो समान लिंगी होते हैं, जो समान अलिंगी होते हैं, समान अलिंगी गुणसूत्र होते हैं, जिसे ऑटोसोम्स कहा जाता है। ये कितने होते हैं? बाईस जोड़ी होते हैं। और जो तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र होता है इसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं, इसे असमान लिंगी गुणसूत्र कहते हैं, या इसे हेटेरोसोम कहा जाता है। इसे ऑटोसोम कहते हैं, बाईस जोड़ी जो समान गुणसूत्र है, और जो एक जोड़ी है उसे हेटेरोसोम कहा जाता है। इसी से जो बच्चा होता है, पेट में जो बच्चा पल रहा होता है, माँ के पेट में जो बच्चा पल रहा होगा, उसी से लिंग निर्धारण होता है कि ये लड़का होगा या लड़की होगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? जल्दी बताइए, रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है किसकी सहायता से? जल्दी से बताइए। तो आप कहेंगे लोहित कोशिकाएं। अब लोहित कोशिका जैसे कहता हूं तो आप लोगों को इसका नाम नया नया लगता है, लेकिन अगर इसी को मैं कह दूं लाल रक्त कणिका, लाल रक्त कणिका, तो आप सब तुरंत जान जाएंगे। और जो कुछ लोग नहीं जान पाएंगे वो अब जान जाएंगे जब मैं आरबीसी कहूंगा तो, ठीक है। तो आरबीसी जो होते हैं उसके कारण ये क्या होते हैं, ऑक्सीजन ले जाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, हमारे शरीर में प्रतिरोधी तंत्र का शमन किस बीमारी के द्वारा होता है? बहुत ही खतरनाक बीमारी है भैया, लेकिन इससे भी ज़्यादा खतरनाक कोरोना है। तो ये किसके कारण होता है भैया? एड्स से होता है। किससे होता है? एड्स से। तो एड्स क्या होता है? जो हम एड्स मतलब इसका फुल फॉर्म कहिए तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। तो एड्स से क्या होता है कि जो टी फोर लिम्फोसाइट होती है, जो टी फोर लिम्फोसाइट होती है, टी फोर लिम्फोसाइट होती है, कोशिकाएं होती है, टी फोर लिम्फोसाइट कोशिकाएं जो होती हैं, या तो ये बहुत कमज़ोर हो जाते हैं या एकदम खत्म हो जाते हैं। इससे क्या होता है कि हमारे अंदर जो भी रोग आता है, प्रतिरोधक क्षमता हमारी कम हो जाती है, या ऐसे कहिए प्रतिरोधक क्षमता इतनी कम हो जाती है कि वो किसी भी रोग, अगर कोई भी रोग उस पर हमला करता है, कोई भी जीवाणु उस पर हमला करता है, कोई भी विषाणु उस पर हमला करता है, तो बेचारा आसान से रोगी हो जाता है और वो उससे उबर नहीं पाता। जैसे मान लीजिए अगर किसी को एड्स हो गया, किसी को क्या हो गया, एड्स हो गया ना, किसी को भगवान करें एड्स ना हो, ये सब राजसी रोग थे पहले, ये सब राज रोग कहे जाते हैं, बड़े बड़े राजाओं को ये सब रोग हुआ करते थे। और आज तो हर एक इंसान अपने आप में इंसान है ही नहीं, वो सब का सब राजा है। तो जब राजा है तो साला रोग तो ये होगा ही करेगा, है ना। तो एड्स क्या होता है, जैसे मान लीजिए अगर किसी को एड्स हो गया तो उसको देख करके आप बता सकते हैं, उसकी शरीर पहले तो पीली पड़ने लग जाएगी, पहले शरीर पीली पड़ना है, क्यों? जो भी रोग आ रहे हैं उसको पकड़ ले। जैसे आपको मान लीजिए ये हुआ, एड्स हुआ, पहले एच I V positive हुए, एच I V positive हुए और आपको ये क्या हो गया, एड्स हो गया, और एड्स हो गया तो तुरंत कोई भी रोग आया, जैसे मान लीजिए आप में कट गया, मान लीजिए कट गया तो जल्दी ठीक नहीं होगा, है ना, कट गया जल्दी ठीक नहीं, पैर टूट गया मरे, अब आप समझ लीजिए पक्का मरेंगे, अब ये सही नहीं हो रहा। अगर कोई घाव लग गया तो नहीं सही हो रहा, एकदम शुगर की तरह इसमें से बहुत बुरी स्थिति हो जाया करती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा हमारा, एड्स। चलिए thirty seven, question number thirty seven, ऊर्जा का सिक्का कहलाता है, ऊर्जा का सिक्का कहलाता है, जल्दी से बताइए ऊर्जा का सिक्का किसे आप कहते हो, ऊर्जा का सिक्का किसे कहते हैं आप सब? तो ऊर्जा का सिक्का हम लोग एटीपी को कहते हैं। एटीपी और एडीपी दो होता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट और एडेनोसिन डाइफॉस्फेट, डाइफॉस्फेट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मनुष्य में लाल रुधिराणु का जीवन काल कितना होता है? देखिए मनुष्य में जो आरबीसी होती है, आरबीसी होती है, इसकी जो जीवन काल होता है वो 105 दिन से लेकर के 120 दिन तक होता है। 105 दिन से लेकर के 120 दिन का इसका जीवन काल होता है, समझ रहे हैं। तो इसमें दिया 80 दिन, 90 दिन, ये भी गलत, ये भी गलत, 120 दिन और ये दिन, ये तो गलत है, तो ये आपका सही हो जाएगा आंसर ये वाला, ठीक है। अच्छा, जैसे ये जो लाल रक्त कणिकाएं जो आरबीसी होती है उनका तो 105 से 120 दिन होता है, लेकिन जो डब्ल्यूबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, इनका जीवन काल बहुत कम होता है, इनका मात्र दो, दो से पाँच दिन तक का जीवन काल होता है, दो से पाँच दिन तक का जीवन काल होता है डब्ल्यूबीसी का, ठीक है। डब्ल्यूबीसी का बढ़ना घटना दोनों नुकसानदायक।
उनतालीस, केंचुए का उत्सर्जी अंग कौन होता है? केंचुए का उत्सर्जी अंग है, केंचुए का उत्सर्जी अंग कौन सा है, जल्दी से आप लोग बताइए, बताइए भैया। नेफ्रिडिया, क्या होता है? नेफ्रिडिया होता है। केंचुए का उत्सर्जी अंग जो होता है वो नेफ्रिडिया होता है। केंचुए का अगर वैज्ञानिक नाम कभी आपसे पूछा जाए तो पेरीमिमा पोस्थुमा बताएंगे। पेरीमिमा पोस्थुमा, पेरीमिमा पोस्थुमा, पेरीमिमा पोस्थुमा। इस समय एसएससी वगैरह के एग्जाम में वैज्ञानिक नाम भी बहुत तेज पूछे जाते हैं। पेरीनिमा पोस्थुमा, तो पेरीनिमा पोस्थुमा, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम जो है वो क्या है? पेरीनिमा पोस्थुमा है। और ये एक द्विलिंगी प्राणी है, यह द्विलिंगी जंतु है, मिट्टी के अंदर रहता है, स्वतंत्र रूप से आराम से अपना जीवन मस्त बिताता रहता है भैया। केंचुआ बोम ये रंध्र बनाता है, है ना, ये रंध्र बना बना कर रहता है, ये किसानों का मित्र कहलाता है। केंचुआ, जोंक, नेरिस के उत्सर्जी अंग जो होते हैं, तीन चीजें आपको बता रहा हूँ, केंचुआ, जोंक और नेरिस, तीनों में हड्डी फड्डी नहीं पाई जाती, आराम से इसे चटनी बना के चाट सकते हैं आप सब। तो ये जो उत्सर्जी अंग होते हैं इनके नेफ्रेडिया, इनके सभी उस तीनों के उत्सर्जी अंग नेफ्रेडिया का। केंचुआ लिख दूं क्या यहीं पे, केंचुआ, केंचुआ हो गया, जोंक हो गया और नेरिस, नेरिस नाम का एक जीव होता है। तो ये तीनों के उत्सर्जी अंग क्या होते हैं? नेफ्रिडिया होते हैं, ठीक। तो केचुए का वैज्ञानिक नाम है जो पेरीमिमा पोस्थुमा है, इसे भी आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, आज का ये आखिरी क्वेश्चन होगा, उसके बाद मैं इसके आगे के क्वेश्चन अगली वीडियोस में कराऊंगा। मनुष्य में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं? मनुष्य में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं? सभी बच्चों को आना चाहिए, बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं, ठीक है। कपाल मतलब खोपड़ी, तो बारह जोड़ी तंत्रिकाएं होती हैं, ठीक। आज का प्रश्न हम लोग यहीं तक रखेंगे, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप लोग इसे देखते रहिए, मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अन्य लोगों के बीच में शेयर भी कीजिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, आपको लगता है कि ये समस्या सर से पूछनी चाहिए या इसमें कुछ गड़बड़ी आ रही है, तो आप मेरे number seven three four eight five zero five zero four zero पर मैसेज व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक। आपका क्वेश्चन मैं देखने के बाद रिस्पॉन्ड करूंगा, ठीक है भैया। चलिए मिलते हैं मेरे भाई, प्यारे भाइयों अगले वीडियो में, तब तक के लिए लेता हूं आपसे विदा। आप लोग मेरे चैनल पे बने रहें, देखते रहें। आप सबका ही चैनल है, आप सबका परिवार है और आप इस परिवार में सहयोग करते रहेंगे तो हम और आप दोनों लोगों का अच्छा है, हम लोग और अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर के आपके सामने आते रहेंगे, ठीक है बच्चों। चलते हैं, thank you, bye bye, take.